अमेठी अमेठी में टफ फाइट है।
नहीं सकती कोई।
स्मृति ईरानी यहाँ से हार सकती ईरानी यहाँ से हार सकती मैं ये दावे तो नहीं कर सकता बट अभी की स्थिति यही है।
अमेठी कांग्रेस छीन सकती है बीजेपी।
बिल्कुल।
2024 के चुनावी रण में भले पीएम मोदी एक बार फिर अपनी नैया पार कर ले जाए, लेकिन गोदी मीडिया की तरफ़ से दावा है कि शायद स्मृति ईरानी की लुटिया आगामी चुनाव में डूब सकती है। जी हाँ, भाजपा की फायर ब्रांड सांसद और राहुल गांधी की बीजेपी में बची इकलौती काट और मौजूदा महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी 2024 के लोकसभा चुनाव में अमेठी की जंग हार भी सकती हैं। ऐसा दावा हम नहीं, बल्कि वो लोग कर रहे हैं जिनका काम ही सत्तासीनों का जयगान करना है। नमस्कार आदाब, आप देख रहे हैं खबर अड्डा और आपके साथ मैं हूँ सुम्बुल ईरम। तो 2024 को लेकर जो सर्वे रजत शर्मा का चैनल इंडिया टीवी लेकर आया है, वो मोदी जी के लिए भले सुकून की खबर हो, लेकिन स्मृति ईरानी के चेहरे पर शिकन की लकीरें खींच सकता है। जी हाँ, रजत शर्मा के इंडिया टीवी ने जो भविष्यवाणी की है उसके अनुसार 2024 के चुनाव में एक तरफ जहाँ बीजेपी अपने प्रदर्शन को दोबारा 300 के पार ले जाकर जीत हासिल करेगी, तो वहीं दूसरी ओर स्मृति ईरानी को अमेठी में हार का सामना करना पड़ सकता है। हर दूसरे महीने जिस तेवर और कलेवर में स्मृति ईरानी का कोई ना कोई वीडियो वायरल हो जाता है, वो भले ही मैडम को उनकी निगाहों में तीस मार खान साबित करता हो, लेकिन जनता की निगाहों में उनकी छवि धूमिल होती जा रही है। कभी आम आदमी तो कभी पत्रकार तो कभी कोई और, आए दिन कोई ना कोई स्मृति ईरानी के गुस्से का शिकार हो जाता है और मैडम मंत्री खबर की सुर्खियों तक पहुँच जाती हैं। लेकिन इस बार जिस कारण से स्मृति ईरानी खबरों में आई है, उसका पूरा श्रेय रजत शर्मा को जाता है, क्योंकि रजत शर्मा के ही इंडिया टीवी ने हवा से बातें कर रही मंत्री जी के लिए खतरे की घंटी बजाई है और उन्हें जमीन पर उतरकर सोचने को कहा है, क्योंकि इंडिया टीवी ने अपने सर्वे में कहा है कि जहाँ देश की पांच सीटों में से बीजेपी को 318 सीटों पर बंपर जीत 2024 में मिल सकती है और इस जीत में उत्तर प्रदेश से बीजेपी के खाते में जो योगदान होगा वो तिहत्तर सीटों की हो सकती है। लेकिन पेंच उस सीट पर बीजेपी के लिए फंसेगा जहाँ उसकी कांग्रेस से नाक की लड़ाई है, यानी अमेठी। यूपी की कुल 80 सीटों में से जब बीजेपी तिहत्तर सीटें जीत जाए लेकिन अमेठी में कांग्रेस से हार जाए, तो आप समझ लीजिए कि ये हार उसकी जीत पर कैसा बट्टा लगाएगी, और ऐसा होगा तो सिर्फ स्मृति ईरानी के कारण। अगर हम इंडिया टीवी के इस पूरे सर्वे को सच और सही मान भी लें कि बीजेपी की जीत ऐसी वैसी नहीं बल्कि बम्पर होने वाली है, तो सोचिए कि स्मृति ईरानी का अमेठी से हार जाना उसकी जीत के मजे को कैसा किरकिरा कर देगा। लेकिन सर्वे का जो रुझान है वो यही बता रहा है कि पूर्व कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी 2024 में बीजेपी वालों को अपने प्रदर्शन से ऐसा रुलाने जा रहे हैं कि बीजेपी वालों को आँसू पोंछने के लिए कपड़े की भी किल्लत पड़ जाएगी।
ये तो सब जानते हैं कि विपक्ष इस बात को अपनाए या ना अपनाए, बीजेपी इस बात को अपनी ज़ुबान पर लाए या ना लाए, लेकिन सच यही है कि राहुल गांधी ही कांग्रेस का चेहरा है और कांग्रेस से बड़ी कोई विपक्षी पार्टी अभी है नहीं। और ऐसे में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा हो या फिर उनकी संसद सदस्यता का रद्द हो जाना, इन दोनों बातों ने उनके कद को काफी ज्यादा बढ़ाया है। और अगर स्मृति ईरानी इस सर्वे के दावे अनुसार अमेठी हारती हैं तो राहुल गांधी की इस मेहनत का उसमें बहुत बड़ा हाथ होगा। वैसे भी अब राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा का दूसरा अध्याय शुरू होने वाला है, जिसमें यात्रा की शुरुआत राहुल गांधी उत्तर प्रदेश से करने वाले हैं और इस यात्रा में राहुल गांधी सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में रुकने वाले हैं। ऐसे में अगर राहुल गांधी की यात्रा से पहले ही मीडिया ने यह मान लिया है कि स्मृति ईरानी चुनाव हारने जा रही हैं, तो राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के बाद यही मीडिया यह खबर चलाएगी कि स्मृति ईरानी ना सिर्फ चुनाव हारने वाली हैं बल्कि बुरी तरह से हारने वाली हैं। जिस गोदी मीडिया के सर्वे की बात कर रहे हैं वो सत्ता के खाए नमक का कर्ज उतार रही है, क्योंकि इंडिया गठबंधन बनने के बाद भाजपा की साँसें फूली हुई हैं। लेकिन फिर भी इंडिया टीवी बीजेपी को 300 से ज्यादा सीटें दे रहा है, जो दिखाता है कि नमक का कर्ज उतारकर ये भाजपा के लिए माहौल बना रहे हैं। तो रजत शर्मा के चैनल की तरफ से सर्वे के नाम पर स्मृति ईरानी पर फोड़े गए इस बॉम्ब पर आपकी कोई राय है तो हमसे कमेंट सेक्शन में जरूर जरूर साझा कीजिए। और हमारे फ्री जर्नलिज्म को आपके सपोर्ट की जरूरत है, वो तभी होगा जब आप जितना ज्यादा thanks के बटन का इस्तेमाल करेंगे और इससे हमारी हौसला अफजाई करेंगे। अगर अब तक आपने हमारे चैनल खबर अड्डा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी कर लीजिए।